Hello, good afternoon students. Again I welcome you all in science class. So student, this is unit 5. ये आज आपकी यूनिट 5 रहेगी and in unit 5 we will discuss about the earth science. So our chapter number 10 building houses. आज हम लोग building houses के बारे में पढ़ेंगे। स्टूडेंट हम लोग पहले इस चैप्टर के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, तो इसका दोबारा फिर से आपको मैं रिव्यू करा दूँ एक बार पूरा वीडियो के थ्रू, तो आपको लास्ट तक सेशन को देखना है। और ये आपका पार्ट वन रहेगा, इसको मैंने टू पार्ट्स में डिवाइड किया है। Then part one and part two दोनों आपको देखने हैं। उसके बाद क्या करना है, आपको मैं कंबाइन सेशन भी इसका बना के दूंगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पहले फर्स्ट पार्ट देखना है और कोई भी डाउट है तो आप मुझसे लाइव चैट के थ्रू पूछ सकते हैं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सो फर्स्ट टॉपिक, पहले हम शेल्टर्स के बारे में पढ़ेंगे। Shelter is one of the basic need of the living being. तो अगर बात करें कि बेसिक नीड्स क्या है ह्यूमन बीइंग की, तो basically three things are there. पहला क्या होता है, रोटी, कपड़ा और मकान। तीन चीज़ें हैं जो बहुत ही बेसिक हैं। तो सबसे पहले क्या है, चाहिए इंसान को रोटी मिल जाए, खाने पीने के लिए कुछ मिल जाए, फिर कुछ उसको पहनने के लिए मिल जाए, कुछ कपड़े। देन उसके बाद क्या वो सोचेगा कि मुझे कुछ रहने के लिए घर या मेरे सिर के ऊपर छत होनी चाहिए। तो इस तरीके से क्या है कि थ्री बेसिक नीड्स की अगर बात करें तो क्या है, रोटी, कपड़ा और मकान, तीन चीज़ें हैं। सो फर्स्ट क्या है, शेल्टर क्या है, उसमें एक बेसिक नीड है, उसी में एक बेसिक नीड इंक्लूड की गई है। तो हम यहाँ पे बेसिक नीड किसकी बात कर रहे हैं, शेल्टर्स की। We build houses to keep us safe from rain, cold, animal, heat of the sun etcetera. हम लोग क्या करते हैं, अपने घरों को बनाते हैं, अच्छे तरीके से घरों को बनाते हैं। तो हमें बेसिकली घर में रहने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं या किन-किन चीज़ों से हम बच सकते हैं अपने घरों में रहने से, या किस तरीके से हम सेफ रह सकते हैं अपने घर में। तो पहला क्या है, फर्स्ट हमारा रेन हो गया, यानी कि बरसात, बारिश होती है तो हम लोग अपने घरों में रह के अपने आप को बचा सकते हैं। ठंड और जानवर, जैसे जंगली जानवर हैं या फिर कुत्ते जान कुत्ते हैं या फिर और भी कई सारे जानवर ऐसे हैं जो घूमते रहते हैं, तो उनसे भी खुद को हम बचा सकते हैं। और दूसरा क्या है, सूरज की गर्मी से, सूरज की जो धूप लगती है उससे भी हम अपने आप को बचा सकते हैं। बेसिकली अभी तो ठंड है, अभी तो हर कोई चाहता है कि मुझे अच्छे से धूप मिल जाए, बट अगर गर्मी हो, जैसे जून और मई जून की अगर बात करें तो मई जून में क्या है, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, तो घरों में ही हमें क्या होता है, आराम मिलता है। इन अर्लियर एरा, पिछले समय में जो पुराना समय बीत गया है, man use to live in cave and under trees. लोग कहाँ रहते थे, लोग गुफाओं में और पेड़ के नीचे रहते थे। It it in that era man was not more different from animal. उस टाइम पे क्या था, उस समय पे जो इंसान थे वो जानवरों से कोई बहुत ज़्यादा उनमें अंतर नहीं था, बहुत ज़्यादा भिन्न नहीं थे। With the passage of time man started making shelter for himself. धीरे धीरे क्या हुआ, जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे क्या हुआ, ह्यूमन बींग्स ने या फिर इंसान ने क्या किया, अपने घरों को बनाना शुरू किया किया और या फिर किया उन्होंने अपने रहने के लिए किसी न किसी चीज़ के लिए कोशिश की, कुछ चीज़ों को बनाने के लिए, रहने के लिए basically. In early stage houses were made up of wood. उस टाइम पे क्या था, लकड़ी के पत, पत्तों का इस्तेमाल करते थे और कुछ ऐसी चीज़ों का जैसे ट्विंग्स हो गई या फिर लीव्स हो गया, स्ट्रॉ हो गया, मड, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करके वो घरों को बनाते थे। With passage of time man found new material and he learn way of making strong and biggest bigger houses. फिर धीरे धीरे क्या हुआ कि इंसान को इन सब चीज़ों की जानकारी हुई, अलग अलग तरीके के मटेरियल की जानकारी हुई और धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, स्ट्रांग मजबूत, स्ट्रांग मीन्स मजबूत और बड़े बड़े घरों को बनाना स्टार्ट कर दिया। स्टूडेंट अगर यहाँ तक कोई दिक्कत हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम है अगर आप यहाँ से मुझसे पूछ सकते हैं। नाउ डेज, अब के टाइम में क्या है, जो अब मॉडर्न एरा की बात करें अभी प्रेजेंट टाइम में, nowadays houses are made up of concrete, steel, cement and sand. अब के ज़माने में क्या है, कंक्रीट मटेरियल जैसे कंकड़ पत्थर और इन सब चीज़ों का मार्बल वगैरह का हम यूज़ करते हैं, स्टील का यूज़ करते हैं, सीमेंट का यूज़ करते हैं, सैंड का यूज़ करते हैं, देन हम अपने घर को बनाते हैं। A number of people work together to build a house. घर को बनाने के लिए बहुत सारे लोग लगते हैं, बहुत सारे जैसे अलग अलग तरीके का काम करने के लिए, जैसे प्लम्बर हो गया या इलेक्ट्रिशियन हो गया या फिर कारपेंटर हो गया, पेंटर हो गया, ये सब क्या है, हमारे घर को रिपेयर करने में, हमारे घर को बनाने में मदद करते हैं। फॉर बिल्डिंग अ हाउस, एक घर को बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा, एक आर्किटेक्ट चाहिए होगा जो हमें ये डिज़ाइन करके देगा कि कहाँ पे आपका बेडरूम होगा, कहाँ पे ड्राइंग रूम होगा, कहाँ पे डाइनिंग टेबल पड़ेगा, ये सारी चीज़ें आर्किटेक्ट डिज़ाइन करके देगा कि किस तरीके का आपका घर के जो घर है उसका लुक रहेगा। बेसिकली मेसन, मेसन के थ्रू हम क्या करते हैं, जैसे जो ईंट वगैरह दीवार जिसको हम राज मिस्त्री बोलते हैं वो घर बनाता है। प्लम्बर क्या करता है, वाटर टैप के जो पाइप्स वगैरह हैं उनको इंक्लूड करके आपके यहाँ पानी की सप्लाई को पहुँचाता है। इलेक्ट्रिशियन बिजली देता है, बिजली वगैरह के तार को खींच के आपको क्या करता है, हर कमरे में इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करता है। कारपेंटर आपके डोर विंडोज़ को रेडी करता है और पेंटर क्या करता है, आपके घरों को पेंट करता है। So building of the houses is a team work which required a lot of effort, pre planning and techniques. तो घर बनाने के लिए प्रेजेंट टाइम में क्या है, टीम वर्क की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि ये सारे क्या हैं, टीम वर्कर हैं। We are talking about the architecture और mason, plumber, electrician, carpenter and painter, these all join together and then they have to complete our house. And efforts, pre planning, पहले से प्लान करना पड़ेगा कि कहाँ पे आपका रूम रहेगा, कहाँ पे क्या रहेगा, तो सारी चीज़ें आपको प्री प्लान करनी पड़ेगी और आपको एक टेक्निक भी यूज़ करनी पड़ती है, तब आप क्या कर पाते हैं, एक मॉडर्न हाउस को कंप्लीट कर पाते हैं। जिस तरीके से आपके सामने शो हो रहा है, आप देख सकते हैं कितना सुंदर घर है, तो इसको प्री प्लान किया होगा, आर्किटेक्चर ने डिज़ाइन भी किया होगा, इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल किया गया होगा जितनी मैंने आपके सामने अभी डिस्कस की हैं, जो मैंने आपके साथ अभी डिस्कस की हैं।
ओल्ड एरा हाउस यानी कि पुराने समय में गुफा वगैरह का यूज़ किया जाता था, तो वो इस तरीके से थे कुछ। और मॉडर्न हाउस आप देख चुके हैं, ये मॉडर्न हाउस है, काफ़ी कुछ ज़्यादा ही काफ़ी मतलब बहुत ज़्यादा ही मॉडर्न है ये। Now stages of house building, कुछ स्टेजेस हैं जो घरों को बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। Various stages are involve in the house building. घर को बनाने के लिए कई सारे स्टेजेस का यूज़ किया गया है basically. From foundation to finishing, यानी कि जहाँ से घर का स्ट्रक्चर बनना शुरू होता है, यानी कि नींव से लेके और फिनिशिंग तक, जहाँ तक घर हमारा पूरा कंप्लीट नहीं होता तब तक की बात है। It involves a number of stages, इसमें कई सारे स्टेजेस होती हैं। फर्स्ट स्टेज क्या है? First stage is building of the house is laying the foundation. पहले फाउंडेशन पड़ता है जिसको हम बेस बोलते हैं। जैसे क्या है, पहले नींव पड़ती है, नींव के बाद क्या होता है कि स्ट्रक्चर उसमें डाला जाता है, जाल वगैरह बना के लोहे का, आपने देखा होगा सरिया का यूज़ करते हैं, तो उससे बनाया जाता है। Foundation is made under the ground to support. Foundation जो है स्ट्रक्चर है फाउंडेशन का, वो क्या होता है, ज़मीन के अंदर रहता है। In other words foundation of a house is like the root of a tree. जिस तरीके से पेड़ की जड़ जो होती है वो क्या होती है, ज़मीन के अंदर होती है, उसी तरीके से घर का जो फाउंडेशन होता है वो भी ज़मीन के अंदर रहता है, जो क्या करता है, हेल्प प्रोवाइड करता है, सपोर्ट प्रोवाइड कराता है घर को। To lay the foundation digging need to be done. Foundation डालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, कुछ खुदाई वगैरह करनी पड़ती है, गड्ढे खोदने पड़ते हैं, या एक कंक्रीट स्लैब को भी डालना पड़ता है। कंक्रीट स्लैब्स और bricks are then laid in there. खुदाई करने के बाद क्या करते हैं, स्लैब्स पड़ते हैं, ईंट का यूज़ किया जाता है। देन हमारा क्या होता है, फाउंडेशन रेडी हो जाता है। To strengthen the house pillar are built using steel rods and concrete. और फिर क्या किया जाता है, घर के लिए आयरन पिलर्स का यूज़ किया जाता है, जिसमें क्या होता है, steel rods, iron rods basically use की जाती हैं और कंक्रीट मटेरियल का यूज़ किया जाता किया जाता है, जैसे बजरी, कंकड़, ये सब चीज़ों का, मोरंग वगैरह का इस्तेमाल भी किया जाता है। तो student आप सबने देखा होगा, तो जितने लोगों ने घर को बनते हुए देखा है वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए या लाइव चैट में बताइए कि घर को बनते हुए कितने student ने देखा है कि उसमें जो फाउंडेशन होता है किस तरीके से पड़ता है। Send only yes if you have seen. अगर आपने देखा है तो आपको सिर्फ यस टाइप करके सेंड करना है और कुछ नहीं करना है। कुछ इस तरीके के फाउंडेशन होते हैं हाउसेस के। घर को बनाने से पहले एक फाउंडेशन पड़ता है, वो इस तरीके से होता है। देन उसके बाद क्या होता है, वॉल मेकिंग होती है, दीवारें, जो दीवार है उनको खड़ा किया जाता है।
Second stage, second stage in the in a building house is wall making. Second stage क्या है, बिल्डिंग हाउस में क्या है, घर को बनाने के लिए दीवारों को बनाया जाता है। Wall act as a frame of the house. Walls क्या करती हैं, दीवारें क्या करती हैं, एक फ्रेम प्रोवाइड कराती हैं। In wall space is provide for the window and doors. हम घर को सुंदर बनाने के लिए या फिर उसमें प्रॉपर वेंटिलेशन देने के लिए हम क्या करते हैं, उसमें विंडोज़ और डोर का इस्तेमाल करते हैं, खिड़की और दरवाज़ों का इस्तेमाल करते हैं। Wall is usually made up of brick, cement and sand. ज़्यादातर जो दीवारें हैं उनको हम क्या करते हैं, ईंट, सीमेंट और रेत का इस्तेमाल करके बनाते हैं। For the strengthening of the structure pillars are provided along with the wall. Wall के साथ क्या है, उसको ज़्यादा मजबूती देने के लिए हम क्या करते हैं, उसमें आयरन पिलर्स का यूज़ करते हैं, फिर सीमेंट के साथ जो पिलर्स बनाए जाते हैं उनका यूज़ करते हैं। For a single floor average height of the wall range between ten to be twelve feet. अगर एवरेज हाइट बोलें सिंगल फ्लोर के लिए या ग्राउंड फ्लोर के लिए अगर बोलें तो दस से बारह फीट रखी जाती है अप्रॉक्स में। उसके बाद उसके ऊपर छत डाल दी जाती है। रूफ कुछ इस तरीके से बनाए जाते हैं, छत रूफ मेकिंग के लिए है ये। आपने देखे होंगे स्टूडेंट्स कि किस तरीके से घर की छत डाली जाती है। After reaching the height of the roof, roof तक यानी छत तक पहुंचने पे वॉल्स क्या होता है, get covered with a flat frame of the steel rod. Flat frame ready किया जाता है। In order to make the roof concrete is poured into this frame. फिर क्या किया जाता है, उसमें एक जिसको बोलते हैं लेंटर डालने के टाइम पे क्या होता है, पानी और इन सब का मिक्सअप एक तरीके से एक पेस्ट रेडी करके उसको उसमें डाल दिया जाता है। This structure is water for a few days. This causes hydration of the cement which makes it hard and strong. फिर सीमेंट के प्रोसेस के थ्रू या सीमेंट में हाइड्रेशन की वजह से क्या होता है कि दस पंद्रह दिन के बाद, पंद्रह बीस दिन के बाद इस रूफ को खोल दिया जाता है और क्या होता है, ये बहुत हार्ड हो जाता है। After all this stages plumber and electrician get to work. फिर क्या होता है, इसके बाद जो प्लम्बर यानी कि जो, अ, वाटर टैप को फिट करते हैं वो, और इलेक्ट्रिशियन जो वायर्स को डालते हैं उनको बुला के इलेक्ट्रिक लाइंस और वाटर पाइप की स्वेजेस लाइंस को वॉल के साथ अटैच किया जाता है या फिर उनको उसमें बनाया जाता है। After installation of a pipe plastering is to the next stage in house. दूसरा क्या है, उसके बाद क्या अगला स्टेप क्या है, प्लास्टरिंग किया जाता है। स्टूडेंट्स प्लास्टर इसलिए पहले नहीं किया जाता कि अगर आप पहले प्लास्टर करा दोगे फिर प्लम्बर एंड इलेक्ट्रिशियन क्या करेंगे, उस वॉल को कट करेंगे, उसमें एक स्पेस बनाएंगे, देन उसके वजह से क्या होगा, काफ़ी नुकसान हो जाता है। तो ये इंस्टॉलेशन क्या है कि जैसे भी आपका ये घर कंप्लीट होता है उसके बाद क्या होता है, पहले प्लम्बर और इलेक्ट्रिशियन अपना वर्क करना स्टार्ट करते हैं, देन आप क्या करते हैं, प्लास्टरिंग कराते हैं। Plastering stands for covering of the wall and ceiling with the layer of ceiling. क्या करते हैं, कवर करते हैं उसको प्लास्टर से, सीलिंग वगैरह कंप्लीट होती है। देन Metallic or wooden frame are fitted into the walls to make windows and doors. Windows are and doors can have screen and grill fitted in them for safety. Grill है, विंडो है, सबको यूज़ करते हैं सेफ्टी के लिए। Usually door and windows are made before the painting of house. घर को पेंट करने से पहले विंडो और खिड़कियों को लगा दिया जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं प्लास्टरिंग और विंडोज़ फिटिंग दोनों चीज़ें आप देख सकते हैं। तो student, इस क्लास, क्लास में हम लोग इतना डिस्कस करेंगे, रेस्ट हम लोग सेकंड पार्ट जो है वो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। अगर कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ लीजिए यहाँ पे, और बाकी कोई भी डाउट्स रहते हैं तो आप मुझसे लाइव चैट के थ्रू पूछ लीजिए। So student, thank you, bye bye, take care.